वेलकम दोस्तों टू न्यू वीडियो। दोस्तों मेरे पास आ गया एक नया Study lamp. दोस्तों ये है फिलिप्स की तरफ से Philips Orbit 5 watt rechargeable study lamp. दोस्तों ये एक made in India lamp है। दोस्तों इस लैंप का रिव्यू अब तक यूट्यूब में कोई भी चैनल में नहीं है, आप लोग एक्सक्लूसिवली देख रहे हो इस लैंप का first review on YouTube. So चलिए बिना टाइम वेस्ट के इसको अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों अनबॉक्सिंग के बाद बॉक्स के अंदर दो चीज देखने को मिल जाता है। The first one is power cable and ये रहा हमारा Study lamp. अगर बात करें डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी की तो ये एक प्रीमियम क्वालिटी लैंप है एंड इसका जो डिजाइन है बहुत ही प्रीमियम है। थोड़ा पास से मैं दिखाने का कोशिश करूंगा। आ, सो देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिल जाएगा फिलिप्स का ब्रांडिंग ऊपर की तरफ एंड यहाँ पे देख सकते हैं बटन दिया गया है, ये है टच बटन। आ, देख सकते हैं ये जो लैंप है ये मतलब ऑलमोस्ट सर्कुलर है एंड यहाँ पे जो मतलब एजेस है वो शार्प नहीं है, थोड़ा सा एंगुलर दिया गया है जो कि थोड़ा प्रीमियम फिनिश देता है एंड uh, जो इसका जो फिनिशिंग है वो भी ग्लॉसी है। सो, देख सकते हैं uh, इसका जो बॉटम का हिस्सा है एंड अभी देखेंगे इसका जो टॉप का हिस्सा है। देख सकते हैं यहाँ पे रिंग लाइट जैसा दिया गया है। सो uh, सो अगर मैं मतलब मार्केट में अवेलेबल दूसरे लैम्प का क्वालिटी से मतलब जो डिज़ाइन है उससे अगर कंपेयर करूँ, this is far better. And अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो इसका जो बॉटम का हिस्सा है ये बना है एबीएस प्लास्टिक से एंड जो टॉप का हिस्सा है वो भी एबीएस प्लास्टिक देख सकते हैं एंड जो ये बीच का हिस्सा है ये फ्लेक्सिबल है। पता नहीं इसमें जो एबीएस प्लास्टिक दिया गया है वो ज़्यादा प्रीमियम है या फिर जो ग्लॉसी फिनिश दिया गया है उसके वजह से कोई तो रीज़न होगा, लेकिन ये जो लैंप है बहुत ज़्यादा प्रीमियम दिख रहा है। एंड इस लैंप में एक चीज़ मैं दिखाना चाहूँगा, अगर डिज़ाइन पर्सपेक्टिव से बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं आ, जो वाइट है, वाइट के ऊपर देखिए ये जो लाइट ग्रे कलर है, मतलब इसका थोड़ा बहुत फिनिश यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा एंड सेम दिखने को मिल जाएगा। ये जो फ्रंट साइड है जो बटन के चारों तरफ, सो यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा। So design and build quality is very premium.
दोस्तों अगर फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो इसमें प्लस पॉइंट यही है कि ये जो हिस्सा देख पा रहे हैं, ये बॉटम मतलब यहाँ से शुरू करके ये टॉप के ये हिस्से तक, ये जो पूरा हिस्सा है ये पूरा फ्लेक्सिबल है। सो, इतना नहीं कि सिर्फ ये वाला हिस्सा फ्लेक्सिबल है, मतलब ये नीचे का हिस्सा फ्लेक्सिबल नहीं है, ये पूरा हिस्सा फ्लेक्सिबल है। दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ से बेंड हो रहा है एकदम, जो सामने का जो पॉइंट है ना यहाँ से बेंड हो रहा है। एंड मैं मतलब इतना रिव्यू किया है अभी तक Study lamp का, जितने सारे फ्लेक्सिबल लैंप है मतलब ये थोड़ा मतलब ज़्यादा ही कुछ फ्लेक्सिबल है। सो, देख सकते हैं मतलब ये ये मतलब कॉर्नर से मैं इसको ऐसा बेंड किया है एंड मतलब लैम्प जो है ऐसे सामने की तरफ आ रहा है। एंड अभी तक ये मतलब ऐसा गिरा नहीं है, मतलब इतना सामने में, because इसका जो लैम्प पीछे से, इसका जो स्टिक है पीछे से आ रहा है एंड बेस थोड़ा सामने की तरफ ज़्यादा है because of that reason. But मतलब बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, किसी भी तरफ आप इसको देखिए बेंड कर सकते हैं। मैं ऐसे घुमा रहा हूँ, ऐसे भी घुमा रहा हूँ। सो लैम्प को थोड़ा ऑन करके दिखाते हैं। सो, पीछे एक बटन दिया गया है, उसको मैं पहले ऑन कर लेता हूँ। सो देखिए लैम्प ऑन है, आपको मालूम चलेगा। देखिए बेंड कर रहा हूँ, लाइट ऑन है, किसी भी तरीके का जो डिस्टर्बेंस है, मतलब अचानक ऑफ हो गया कुछ हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप कैसे भी चाहे तो इसको बेंड कर सकते हैं। देखिए मतलब मैं ऐसे घुमा रहा हूँ इसको। सो, ये लैम्प जो है ये पूरा एकदम मतलब फ्लेक्सिबल है। इसको जो नॉर्मल लैम्प है उसकी तरफ मतलब अभी कर देता हूँ थोड़ा। So this lamp is very flexible. अभी बात करते हैं वाटेज के बारे में। दोस्तों इस लैम्प में दिया गया है टोटल फाइव वाट का एलईडी। दोस्तों अभी बात करते हैं इस लैम्प को ऑपरेट कैसे करें। दोस्तों सबसे पहले इसका मैं फ्रंट साइड में दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक टच बटन दिया गया है, इसको टच करेंगे तो लाइट जो है वो ऑन होना चाहिए। बट मैं देखिए टच कर रहा हूँ, लाइट ऑन हो रहा है, नहीं हो रहा है, because पीछे एक ऑन ऑफ स्विच है जो कि मेन स्विच है इसका ऑन ऑफ का। सो देख सकते हैं पीछे ऑन ऑफ स्विच दिया गया है एंड यहाँ पे चार्जिंग पॉइंट भी दिया गया है। सो इसको ऐसे ऑन कर लेंगे एंड अभी दिखाता हूँ। अभी मैं इसको देखिए यहाँ पे टच करूँगा। सो देखिए लाइट जो है ये ऑन हो गया है। अभी जो है ये आ, मतलब थोड़ा सा जूम आउट और करता हूँ। सो अभी जो है ये वाइटिश है एंड इसके बाद येलोइश एंड इसके बाद जो बैलेंस कलर है वो है एंड फिर टच करेंगे तो बंद हो गया। दोस्तों एक काम करते हैं, इसका जो फंक्शन है रूम का मैं मेन लाइट ऑफ करके आपको समझाता हूं, तो फिर आपको और अच्छे से समझेगा।
सो, दोस्तों रूम का जो मेन लाइट है वो भी बंद है एंड मैं आ गया हूँ एकदम अंधेरे में। सो लैम्प को मैं ऑन कर लेता हूँ। सो, देख सकते हैं दिस इज वाइटिश. दोस्तों जो टेबल क्लॉथ है ये भी ब्लैक है एंड बैकग्राउंड भी डार्क है। सो, फिर भी देख सकते हैं जो कितना लाइट है ये प्रोड्यूस कर रहा है। आ, ये वाइट है एंड इसके बाद फिर से ये जो टच बटन में दिखा है ना, पीछे का मेन बटन तो चलिए पहले ऑन करना पड़ेगा एंड उसके बाद जो टच बटन में बताया फर्स्ट बार दबाएंगे तो वाइटिश एंड सेकंड बार दबाएंगे तो येलोइश एंड फिर से दबाएंगे दिस इज बैलेंस्ड एंड फिर से दबाएंगे बंद। सो, दोस्तों जो वाइटिश, येलोइश और बैलेंस्ड है उसका कंपनी अलग अलग नाम देके रखा है। सो, जब ये फर्स्ट ऑन करेंगे वाइटिश के ये लोग कह रहे हैं कूल डे लाइट एंड फिर से येलोइश को ये लोग कह रहे हैं वार्म वाइट एंड फिर से जो बैलेंस्ड है इसको ये लोग कह रहे हैं कि नेचुरल वाइट। सो देख सकते हैं ये पूरा इसका फंक्शन है। सो, मेरा तो हिसाब से है पक्का वाइट, येलो और बैलेंस्ड। सो टच किया वाइट, फिर से टच किया येलो, फिर से टच किया बैलेंस्ड, फिर ऑफ। एंड अगर इंटेंसिटी कम ज़्यादा करना रहेगा तो, तो वही जो टच बटन है इसको ऐसा लॉन्ग टच करके रखूँगा। सो देख सकते हैं इंटेंसिटी एकदम कम हो गया है। एंड अगर इंटेंसिटी को बढ़ाना रहेगा तो वही जो बटन है इसको लॉन्ग टच करके रखूंगा। देखिए इंटेंसिटी बढ़ गया है। दोस्तों शायद मेरा जो फेस है आपको उतना अच्छी तरीके से नहीं दिख रहा है, लेकिन study lamp का खासियत यही रहना चाहिए, मतलब इसी एंगल में रहना चाहिए कि आपके आईज में जो है वो लाइट ना आए, लेकिन लाइट इसके ऊपर आपके जो बुक्स है उसके ऊपर पड़े, उसके ऊपर अच्छे से इल्यूमिनेट हो ताकि आप अच्छे से पढ़ाई कर पाए। सो लाइट को थोड़ा मेरे फेस की तरफ कर देता हूँ तो आप मुझको देख सकते हैं एंड आपकी तरफ भी देख सकते हैं, थोड़ा कर देता हूँ लाइट को। सो ये वाइटिश है, येलोइश, मतलब आपको मालूम चलेगा क्योंकि मैं आपको ऐसे दिखा रहा हूँ ताकि आपको मालूम चले, कंफ्यूजन ना रहे। देखिए this is balanced and touch करके रखेंगे, देखिए एकदम कम हो गया एंड टच करके रखेंगे एकदम बढ़ गया। मतलब वाइटिश में भी सेम है, देखिए वाइटिश टच करके रखेंगे एकदम कम हो गया, मतलब ये लॉन्ग टच है एंड लॉन्ग टच करके रखेंगे देखिए बढ़ गया। एंड येलोइश में भी लॉन्ग टच करके रखेंगे कम हो गया, लॉन्ग टच करके रखेंगे देखिए इंटेंसिटी बढ़ गया। सो, ऐसा सिंगल टच करते रहेंगे तो फिर white, yellow, balanced, off and अगर इंटेंसिटी कम ज़्यादा करना रहेगा तो फिर लॉन्ग टच। दोस्तों इससे तो ऐसे मालूम नहीं चल रहा है, लेकिन हम लोग जब भी पढ़ाई करते हैं ना तो फिर दो बुक्स एक कॉपी, एक बुक दो कॉपी ऐसे लेके पढ़ाई करते हैं। तो वही सिचुएशन हम लोग यहाँ पे क्रिएट करने वाले हैं, देखने वाले हैं जो लाइट है वो सफिशिएंट है या नहीं।
सो, दोस्तों सेम सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट करने के लिए और एक डायरी में ले लेता हूँ। सो, देखिए यहाँ पे मैं सेम सिचुएशन क्रिएट करता हूँ एंड एक पेपर भी साथ में ले लेता हूँ ताकि ज़्यादा एरिया कवर हो पाए। सो, पेपर को भी यहाँ पे रख देता हूँ, थोड़ा टेबल को मेरी तरफ कर देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। सो, देख सकते हैं। एंड लाइट को जो है थोड़ा नीचे की तरफ कर देता हूँ। देखिए ये जो टेबल है मतलब एकदम सही तरीके से इल्यूमिनेट कर रहा है। अगर मैं मैं लैंप को यहाँ पे रखूँ एंड देखिए light here here and here एकदम सफिशिएंट है। पेपर को और थोड़ा स्प्रेड कर लेते हैं आपको मतलब दिखाने के लिए कि और ज़्यादा एरिया भी कवर हो सकता है। सो देख सकते हैं। एंड देखिए अभी जो इंटेंसिटी है इसको कम करेंगे। सो, कम करेंगे, देखिए लाइट कितना कम हो गया है। ये कॉर्नर में आपको इंटेंसिटी हल्का सा कम मतलब ऐसा लगेगा। एंड जब भी इंटेंसिटी बढ़ाएंगे ना सो इसमें मतलब कई भी जगह पे लाइट कम है ऐसा आपको फील नहीं होगा। Light is sufficient. This is whitish, yellowish में मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ पढ़ना। एंड this is जो कंबाइंड है या फिर जो बैलेंस्ड है वो कलर है। दोस्तों आ, मतलब हर एक लैंप में मैं जितना सारा अभी तक मतलब सेम कैटेगरी का जो लैंप है आ, मैं क, मतलब आ, टेस्ट किया है तो उसमें निकल के यही आता है कि जो नेचुरल वाला लाइट होता है ना उसका इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होता है। मतलब सबसे कम होता है येलोइश, उससे बाद होता है वाइटिश, एंड जो नेचुरल जो मतलब कंबाइंड वाला है वो सबसे ज़्यादा होता है। बट इसमें नेचुरल से भी ज़्यादा इंटेंसिटी है वाइटिश में, जो कि मतलब मार्केट में मतलब अभी तक तो rechargeable study lamp में मैं ऐसा आ, मतलब ऑब्जर्व नहीं किया किसी पे भी, लेकिन इंटेंसिटी इसमें वाइटिश में ज़्यादा है। एंड ये जो बात है मैं ऐसे ही बात नहीं कर रहा हूँ, मैंने इस लैंप का हर एक एलईडी कलर टोन में जो इंटेंसिटी है वो ये लाइट मीटर से चेक किया है। आ, उसके बाद मैं ये कह सकता हूँ इसमें मतलब वाइटिश जो है वो सबसे ज़्यादा मतलब आ, सबसे बढ़िया लग रहा है, सबसे ज़्यादा इल्यूमिनेट कर रहा है। एंड बहुत दोस्तों मतलब हर एक लैंप में जो बैलेंस्ड कलर है ना वो ही अच्छा लगता है, लेकिन पता नहीं क्यों इसमें वाइटिश सबसे बढ़िया लग रहा है। सो, दोस्तों आपको समझ आ ही रहा होगा लाइट कितना स्प्रेड हो रहा है। दोस्तों लैंप को अपने आइडियल कंडीशन में कर देते हैं। सो uh, देख सकते हैं दोस्तों this is ideal condition for study. Light जो है uh, मेरे फेस के ऊपर मतलब मेरे आईज के ऊपर नहीं आ रहा है, बट टेबल के ऊपर अच्छे से आ रहा है, अच्छे से इल्यूमिनेट कर रहा है। एंड देख सकते हैं इस कंडीशन में ये जो पूरा टेबल है this one this one this one अच्छे से लाइट आ रहा है, मैं अच्छे से स्टडी कर सकता हूँ इसमें। दोस्तों चलिए रूम का जो मेन लाइट है वो ऑन कर लेते हैं एंड आगे के पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं।
What is about the run time, एक बार फुल चार्ज करने के बाद ये लैंप कितना देर तक चल जाएगा? दोस्तों ये रिव्यू करने से पहले इस लैंप को मैंने बहुत बार टेस्ट किया है, यूट्यूब पोस्ट के ज़रिए भी मैं अपडेट भी दिया है कि मैं इसको टेस्टिंग कर रहा हूँ। सो कंपनी के हिसाब से ये लैंप आपको आ, दे देगा ढाई घंटे का रन टाइम एंड मैंने टेस्ट किया एंड एक्चुअल जो टेस्ट रिजल्ट है वो भी निकला है ढाई घंटे। एक बार फुल चार्ज करेंगे तो ये ढाई घंटे तक चल जाएगा। What is about the charging time, इसको एक बार फुल चार्ज करने में कितना टाइम लगेगा? दोस्तों कंपनी की तरफ से जो चार्जिंग टाइम बताया गया है वो है थ्री आवर्स एंड मैंने जो टेस्ट किया उसका भी जो रिजल्ट है उसमें भी charging time near about three hours. Battery capacity क्या है, इसमें कितना एमएच का बैटरी दिया गया है? दोस्तों इसमें दिया गया है 1800 mAh का बैटरी। अभी बात करने वाले हैं चार्जिंग एंड चार्जिंग इंडिकेटर के बारे में। दोस्तों यहाँ पे चार्जिंग के लिए मैं यूज़ में लेने वाला हूँ अपना पावर बैंक। आप चाहे तो अपना मोबाइल का जो चार्जर है उसको काम में ले सकते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हैं जो पावर केबल दिया गया है इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ एंड ये USB to micro USB cable है एंड यहाँ पे थोड़ा सा जूम इन करके दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे इसको प्लग करना पड़ेगा एंड ये जो है यहाँ पे मैं प्लग कर देता हूँ। सो इसको यहाँ पे जब भी प्लग कर दूंगा ना, प्लग करने के बाद देखिए यहाँ पे एक लाइट जो है रेड कलर का लाइट ब्लिंक हो रहा है। एक काम करता हूँ, रूम का जो मेन लाइट है उसको बंद कर देता हूँ तो फिर आपको अच्छे से समझेगा। सो रूम का जो मेन लाइट है मैं इसको बंद कर दिया है एंड देखिए ये भी रेड कलर जो है ये ब्लिंक कर रहा है, मतलब ये चार्ज हो रहा है। दोस्तों ई कॉमर्स साइट में किसी ने कमेंट किया है कि तीन घंटे चार्जिंग के बाद भी इसका जो ग्रीन लाइट है वो ऑन नहीं हुआ है। सो उनको ये गलतफहमी है कि चार्जिंग कंप्लीट होने के बाद इसका ग्रीन लाइट जलेगा, जो कि क्लियर करना जरूरी है। चार्जिंग फुल होने के बाद इसका बैक साइड में जो रेड कलर का इंडिकेटर है वो कंटिन्यूअस जलते रहता है, वो ग्रीन नहीं होता है। जब भी ये चार्जिंग हो रहा होता है वो ऐसा ब्लिंक करते रहता है एंड जब भी चार्जिंग कंप्लीट हो जाता है तो तभी ये कंटिन्यूअस जलने लगता है। दोस्तों इसका जो सिस्टम है अलग से कहीं पे बताया नहीं गया है, ये लैंप नया आया है शायद इसीलिए मेरे बॉक्स में मुझे कोई यूज़र मैनुअल मिला नहीं।
दोस्तों सबसे बढ़िया बात है ये कि made in India lamp है। दोस्तों ई कॉमर्स साइट में जब भी मैं डिटेल्स चेक कर रहा था तभी ओरिजिन कंट्री जो देखा वहाँ पे इंडिया लिखा हुआ था एंड यहाँ पे manufactured by Signify Innovations India Limited लिखा हुआ है एंड इनका जो रजिस्टर्ड ऑफिस है उसका एड्रेस दिया गया है। What is about the warranty? दोस्तों इस लैंप के साथ आपको मिल जाता है कंपनी की तरफ से पूरे एक साल का वारंटी। दोस्तों ये चैनल में हम लोग सिर्फ अच्छे पॉइंट्स की बात नहीं करते हैं, साथ ही साथ हम लोग नेगेटिव पॉइंट्स की भी बात करते हैं। सो, अभी नेगेटिव पॉइंट्स से बात करेंगे दोस्तों। इसमें नेगेटिव पॉइंट्स ढूंढ पाना मतलब आ, बहुत ही मुश्किल का काम है, क्योंकि लैम्प बहुत ही बढ़िया है, डिज़ाइन, बिल्ड क्वालिटी, मतलब ईच एंड एवरीथिंग अगर मैं बात करूं मतलब मुझे मतलब बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का लैंप ये फील हुआ है। फिर भी नेगेटिव पॉइंट बताना है तो बताता हूँ। अगर देखिए ये जो लैंप है इसको मैं आ, ऐसे अगर बेंड करूँ पीछे के साइड तो हो सकता है कि ये गिरने का चांस रहेगा, लेकिन पीछे की साइड ऐसा बेंड करेगा भी क्यों? आ, मतलब सामने के साइड भी आप लोग देख सकते हैं, मतलब ऐसा बेंड करूंगा ना तो भी नहीं गिरेगा। मतलब ये एक प्लस पॉइंट तो है, लेकिन नेगेटिव पॉइंट बताना था तो पीछे की तरफ बेंड करेंगे तो ये गिर सकता है। First one and second one, इसका जो रन टाइम है वो ढाई घंटे है। अगर थोड़ा सा ज़्यादा होता था तो फिर और अच्छा लगता था, लेकिन दोस्तों इसमें ज़्यादा कुछ नेगेटिव पॉइंट कहने को है नहीं। दोस्तों मुझे पता नहीं इसका जो एबीएस क्वालिटी है उसके वजह से या फिर जो ग्लॉसी फिनिश दिया गया है उसके वजह से ये लैम्प बहुत ज़्यादा प्रीमियम दिखता है। साथ ही साथ बेंडिंग एरिया जो है मतलब ऑलमोस्ट टॉप से बॉटम तक दिया गया है, कहीं से भी आप बेंड कर सकते हैं इतने में। और इसके साथ में देखिए बैक साइड में डेडिकेटेड यहाँ पे दिया गया है बटन ऑन ऑफ के लिए, साथ ही साथ इंडिकेटर भी दिया गया है, कभी चार्जिंग हो रहा है कभी फुल चार्ज हो गया है वो भी ये परफेक्टली बताता है। एंड जो डिज़ाइन है देख सकते हैं, डिज़ाइन भी मतलब आ, मतलब बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन है। एंड ऐसा मतलब रिचार्जेबल लैम्प में आ, मतलब बॉटम का जो हिस्सा है वो तो सर्कुलर रहता है, लेकिन ऐसा मतलब प्रीमियम क्वालिटी का एक डिज़ाइनर लुक, मतलब ये नॉर्मली जो मतलब नॉर्मल जो Study lamp है उसमें इतने अच्छी तरीके से दिखने को नहीं मिलता है। दोस्तों जो नॉन रिचार्जेबल लैम्प है उसमें तो दिखने को मिल जाता है, लेकिन जो रिचार्जेबल लैम्प है मतलब वो उतना ज़्यादा स्टाइलिश नहीं होते हैं, मतलब लेकिन इसमें आ, मतलब ये प्रीमियम लग रहा है मेरे हिसाब से। फिर भी दोस्तों मैं यहाँ पे आपको दो नेगेटिव पॉइंट बता दिया है, लेकिन मतलब बहुत मेजर कोई नेगेटिव पॉइंट इसमें मुझको देखने को नहीं मिल रहा है। Can I use it while charging? क्या इस लैम्प को चार्जिंग के टाइम पे मैं ऑन करके काम कर सकता हूँ? दोस्तों बॉक्स में ऐसा कुछ रेस्ट्रिक्शन नहीं लिखा गया है, सो मेरे ख्याल से आप इसको चार्जिंग पे डाल के काम में ले सकते हैं।
कहाँ मिलेगा ये लैंप, कहाँ से खरीदे इस लैंप को? दोस्तों इस लैंप का जो Best Buy लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चाहे तो वो Best Buy लिंक पे क्लिक करके सबसे अच्छे प्राइस में इसको परचेस कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा क्योंकि बहुत सारे नए वीडियोस आने वाले हैं। और साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको नीचे पिन कॉमेंट में मिल जाएगा। दोस्तों बहुत सारे अपडेट्स ऐसे होते हैं जो कि यूट्यूब के जरिए देना पॉसिबल नहीं है, या फिर अगर मैं पोस्ट के जरिए अपडेट भी कर दूँ तो भी यूट्यूब फीड्स में आपको नहीं दिखते हैं। इसके वजह से हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसको जरूर ज्वाइन करें। चलिए दोस्तों अभी के लिए बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।